Hey everyone, welcome to Cooking Trends. आज मैं आप सबके सामने फिर से लेकर आई हूँ एक नई रेसिपी पोहे, जो हमारे Jabalpur शहर में, जो कि Madhya Pradesh में है, वहाँ बहुत फेमस है। ये सुबह सुबह हर ठेले और हर होटल दुकानों में ज़रूर मिलता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इसके लिए मैं लूँगी एक कप पोहे। इसे अच्छे से रनिंग वाटर में मैं इसे वॉश कर लूँगी ताकि जो भी इसमें गंदा हो वो निकल जाए। अब इसमें पाँच दस मिनट के लिए इसी तरह छोड़ दूँगी। अब मैं कुछ लूँगी chop onion, coriander leaves, tomato. मैंने फ्रोज़न मटर ली है, आप ताज़े भी ले सकते हैं, और कुछ मूंगफली। अब हम मूंगफली को अच्छी तरह से रोस्ट करेंगे। एक पैन लेंगे, उसमें चढ़ाएँगे थोड़ा सा ऑयल और अपनी मूंगफली डाल देंगे और इसे तलेंगे। इसे अच्छी तरह से रोस्ट करिएगा, बट इसे जलाइएगा मत। हर एक स्टेप बहुत इंपॉर्टेंट होता है हर एक रेसिपी में। अगर कोई भी चीज़ रेसिपी में जल जाती है या ओवर कुक हो जाती है तो उसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा डिफरेंस हो जाता है। तो हमें डिफरेंट टेस्ट नहीं लाना है कि जला हुआ टेस्ट आए। तो हमें लाइटली रोस्ट करेंगे मीडियम फ्लेम में। ये स्लिट होने लगेंगे बीच से। ये देखिए, ये अपने यहाँ पे बीच से स्लिट हो रही है और इसके छिलके भी अपने आप रिमूव होने लगेंगे। इस स्टेज पे हमें पता चल जाएगा कि मूंगफली हो चुकी है। हम इसे निकाल लेंगे। अच्छा, मैं इस रेसिपी में मीठी नीम का यूज़ नहीं कर रही हूँ। अगर आप लोगों को मीठी नीम का टेस्ट पसंद है तो आप यूज़ कर सकते हैं, इट्स ऑप्शनल। मैं ले रही हूँ थोड़े से जीरा और थोड़ी सी बारीक राई। इसे हम डालेंगे पैन में, इसे क्रैकल होने देंगे। जैसे ही ये क्रैकल हो जाएगा, हम अपनी Green chilli और Onion को भी इसमें ऐड कर देंगे। हम इसे भी अच्छी तरह पकाएंगे। याद रखिएगा, हमें प्याज का कलर ज़्यादा चेंज नहीं करना है, ब्राउन नहीं करना है, इसे जलाना नहीं है। इसे बस हमें थोड़ा सा पकाना है, लाइटली रोस्ट करना है, जो कि ट्रांसपेरेंट टाइप का हो जाए। और इसे हम मीडियम टू हाई फ्लेम में पकाएंगे। जैसे ये थोड़ी ट्रांसलूसेंट हो जाएंगी तो हमें समझ में आ जाएगा। हमें उसी स्टेज तक ही पकाना है। ये थोड़ी सी ट्रांसपेरेंट हो जाए। अगर ये ज़्यादा जल जाएंगी तो पोहे का टेस्ट पूरा ख़राब हो जाएगा। इसमें आप और भी वेजिटेबल्स डाल सकते हैं, जैसे शिमला मिर्च, कैरेट। बट कैरेट और शिमला मिर्च थोड़ा बारीक चॉप कर कर या कैरेट को ग्रेट कर कर डालेंगे तो अच्छा टेस्ट आएगा।
अब मैं इसमें फ्रोजन मटर डाल देती हूँ। ये लगभग सिक्सटी टू एटी परसेंट हो चुकी थी। अभी ट्वेंटी परसेंट ही बाकी हैं प्याज। देखिए थोड़ी थोड़ी ट्रांसपेरेंट हो चुकी थी। हमें इसे ओवर कुक बिल्कुल भी नहीं करना है। हम इसे अच्छी तरह से एक मिक्स देंगे और इसे एक से दो मिनट के लिए फिर से पकाएँगे। अब इसमें हम इस चॉप किए हुए टमाटोज़ डाल देंगे और ढककर कम से कम पाँच से छः मिनट के लिए पकाएँगे, जब तक हमारे टमाटोज़ अच्छी तरह से ना गल जाएँ। अब जो हमने मूंगफली तल कर निकाली थी, उसे भी हम इसमें ऐड कर देंगे। सब्जियों का पकना एक किसी भी डिश में बहुत बड़ा रोल प्ले करती है, तो उसे एक हद तक ही पकाएँ। ज़्यादा पकाने से भी टेस्ट ख़राब हो जाता है, जल जाता है। अगर कुछ चीज़, कुछ सब्जियाँ तो पूरी डिश का टेस्ट ख़राब हो जाएगा। अब मैं Haldi डालूँगी, साथ में Salt भी डाल दिया है मैंने, और Poha डालकर मिक्स कर दूँगी। इसे अच्छा सा मिक्स देंगे। अब इस मिक्स के बाद मैं इसमें एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट्स डालने वाली हूँ, जो हमारे पोहे के टेस्ट को और भी ज़्यादा अच्छा कर देगा। थोड़ा तीखा, थोड़ा नमकीन और थोड़ा मीठा, मतलब मैंने डाला है शक्कर। शक्कर बहुत ज़्यादा नहीं डालनी है, हाफ या वन स्पून ही डालें। आप अपने पोहे के क्वांटिटी के हिसाब से शक्कर डालें और फिर इसे थोड़ी देर के लिए ढककर पकाएँ। पोहे का टेस्ट थोड़ा नमकीन, थोड़ा मीठा, थोड़ा चटपटा हो जाएगा और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। और देखिए तैयार है हमारा Poha. ये मॉर्निंग breakfast है, आप इसे snacks टाइम में भी ले सकते हैं। चाय के साथ ज़रूर खाइएगा। अगर अच्छी लगी मेरी रेसिपी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए मेरे वीडियो को और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you so much.